जय माता दी, जय माँ कामाख्या, जय श्री महाकाल महाराज। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से आप सत्य घटना को सुन रहे हैं। तंत्र जहाँ से प्रारंभ होता है, वहाँ पर भी नहीं जाना चाहिए। आज इस बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि हम हमेशा हमारे चैनल के माध्यम से हम ये बताते हैं कि तंत्र शमशान से स्टार्ट होता है और शमशान में ही समाहित हो जाता है। यानी यदि उतारा भी करना है तो शमशान जाना होगा, प्रेत को भेजना है तो शमशान भेजना पड़ता है। यदि कोई शमशान की चीज, मसान, मरघट, कच्चे मसान, पक्का मसान, वहाँ की कोई चीज लग गई हो तो उसे वापस शमशान में ही छोड़ना होता है। इसलिए हम बार बार आपको इस शमशान की गतिविधि के बारे में बताते कि आपको वहाँ पर नहीं जाना है। शमशान में जाकर के घर आने के पहले स्नान नहीं करना, शमशान में भोजन कर लेना, शमशान में पानी पी लेना, शमशान में प्रवेश करने के बाद में स्नान नहीं करना, ये सब गतिविधि शमशान की शक्तियों को आकर्षित करती है। ऐसी ही सच्ची घटना जो हमारे पास में पेशेंट आए हैं, जिनके ऊपर ऊपरी बाधा, तंत्र बाधा, काला जादू हो गया, वह घटना आज हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। ये इसलिए आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं कि आप लोग तंत्र विद्या से परेशान न हो, आप लोगों के ऊपर ऊपरी बाधा न हो, आपके घर में क्लेश, दुख, अशांति न हो, आपका घर आपको नर्क न लगे। इसके लिए यह सच्ची घटना हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। हमारा उद्देश्य है आप लोग स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुख से रहें, शांति से रहें और आपका घर एक स्वर्ग के माफिक रहे।
जो घटना हमारे सामने कल प्रस्तुत हुई आई है पेशेंट के लिए, वह हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। तो बात यह है कि एक परिवार है, वह परिवार में ऐसे तो नियम, धर्म, पूजा पाठ सब होती है। अब वो यही कहते हैं कि हमने घर में अच्छे से सुख शांति है, घर के अंदर झाड़ू पोंछा सब लगता है, साफ सफाई है, कोई गंदगी नहीं है, परंतु घर में क्लेश है, घर में अशांति है, घर हमें नर्क लगता है। पति पत्नी में इतना भयंकर झगड़ा होता है कि आए दिन तलाक की नौबत आ जाती है। तो हमने पूछा उनसे, भैया तुम अपनी गतिविधि बताइए। तो एक साल की गतिविधि का विश्लेषण किया गया, तो उसमें जो चीज निकल करके आई है वह हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। चीज ये निकल करके आई है कि वो परिवार का सदस्य, दोनों पति पत्नी दोनों मान लीजिए, तो एक पति जो है वह आए दिन शमशान जाता है, वहां पे शमशान के पास में कहीं भी भंडारा हो रहा है तो भंडारे में भोजन कर लिया करते हैं, वहीं पे जाके पानी पी लेते हैं। शमशान के पास ही बैठ करके भोजन भी किया, पानी भी किया, हंसी ठिठोली भी की और घर जाके स्नान भी नहीं किया और पत्नी के साथ सो लिए। पत्नी को भी देखें तो चूंकि शमशान के पास में ही रहते हैं, ज्यादा दूर नहीं है, तो रोजाना उनकी पत्नी मॉर्निंग वॉक के लिए निकलती है। यानी सुबह सुबह ठंडी हवा, जिसको कहते हैं सुबह की सैर, वो सुबह सुबह की उनकी सैर करने के लिए निकलती है, तो शमशान के पास से होकर के गुजरना पड़ता है। वहां पर वह बाल खुले करके जाना, मासिक धर्म की अवस्था में भी जाना कि चलो मासिक धर्म आ गया, स्त्री की अशुद्धता हो गई, एमसी पीरियड से हो गई, तो उस समय मॉर्निंग वॉक नहीं करना चाहिए, पर उस समय भी वो नियम के मुताबिक मॉर्निंग वॉक के लिए जाती है। दोनों के ऊपर शमशानी शक्तियां लग गई। अब घर में आए दिन बिल्कुल छोटी छोटी सी बात, यानी कि तिल का ताड़ जिसको बनना है, उसके ऊपर इतनी ज्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं कि अल्टीमेटली बात तलाक तक पहुंच जाती है, अलग अलग होने तक पहुंच जाती है। स्त्री अपने सास ससुर, देवर देवरानी को गाली देने लगती है, भयंकर क्रोधित हो जाती है, बर्तन भांडे ज्यादा बजाने लग जाती है और अपने पति का, वह अपने सास ससुर के सामने अपने पति का अपमान करने लग गई। बात कल इतनी ज्यादा बढ़ गई कि दोनों पक्षों के परिवार वाले उपस्थित होना पड़े और बात तलाक तक आ गई। तब जाकर के वो हमारे पास में आए तो उनके माध्यम से यह ज्ञान, खैर हमें तो मालूम है कि शमशान जब भी जाते हैं तो स्नान करना चाहिए कपड़े सहित घर के बाहर ही। और कुछ परंपरा ऐसी है कि जब भी शमशान जाते हैं, वापस आते हैं तो घर के बाहर ही स्नान करना चाहिए, उसके बाद अग्नि प्रज्वलित करके अग्नि को छूना चाहिए। कुछ लोग लाल मिर्ची खा करके थूक देते हैं, वो भी करना चाहिए। और कुछ जगह नीम की हरी पत्तियाँ जो होती कड़वी, उन कड़वी पत्तियों को चबा करके कुल्ला किया जाता है, तब जाकर के शुद्धता मानी जाती है। अगर ऐसा नहीं करते हैं और शमशान जाते हैं किसी की डेड बॉडी जलाने के लिए, किसी के शव को जलाने के लिए जाते हो, या फिर शमशान के पास से भी आप गुजरते हैं, यानी शमशान की बाउंड्री के अंदर से निकलते हो। बहुत सी जगह मैंने देखा है कि आजकल शमशान शहर के बीचों बीच हो गए हैं, कहीं पे बाउंड्री भी नहीं है, जलती हुई चिता को भी देखते हैं। तो जलती चिता को भी देखना कभी-कभी कच्चे दिल वाले, यानी जिनका मनुष्य गण होता है, जिनका मानव गण होता है, जिनका देवगण होता है, ऐसे मनुष्य के ऊपर यदि जलती हुई चिता को भी दूर से भी देख लेते हैं तो ऊपरी बाधा लग जाती है, यानी शमशान की वो प्रेतिक शक्ति उसके ऊपर चिपक जाती है। तो जलती हुई चिता को भी नहीं देखना है। जिसका मानव गण हो तो अपनी पत्रिका आप चेक कराएँ, मानव गण हो तो कभी भी जलती हुई चिता को नहीं देखना है, या फिर मनुष्य गण है या देवगण है तो आपको जलती हुई चिता को बिल्कुल भी नहीं देखना है। शमशान नहीं जाना है, शमशान की बाउंड्री के पास से नहीं गुजरना है। इस बात का अवश्य ध्यान रखें, अन्यथा यदि जिस मनुष्य की जन्म पत्रिका में चंद्र के साथ राहु बैठा हुआ हो, चंद्र के साथ शनि बैठा हो, या शनि राहु बैठा हो, मतलब तीन कंडीशन विशेष तौर से हर जन्म पत्रिका में चेक कर लेना चाहिए। जो ज्योतिषाचार्य उनसे भी मैं निवेदन करूँगा, और जो मेरी आवाज को सुन रहे हैं, जो घर में सुख चाहते हो, घर में शांति चाहते हो, घर में क्लेश नहीं चाहते हो, घर में दरिद्रता नहीं चाहते हो, घर में तलाक नहीं चाहते हो, तो इस बात को गांठ बाँध लो कि अपनी अपनी पत्रिका उठा करके देख लो। जो क्लेश करता है उसकी पत्रिका उठा करके देख लो, कहीं पत्रिका में शनि के साथ में, शनि ग्रह के साथ में कहीं पर भी राहु बैठा हुआ हो तो समझ जाना कि इसके ऊपर ऊपरी बाधा स्वतः लगने की संभावना है। कोई करेगा नहीं। आप लोग अक्सर अपने परिवार के ही सदस्यों के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हो। कोई देवर के ऊपर इल्ज़ाम लगाता है, कोई जेठ जेठानी के ऊपर इल्ज़ाम लगाता है, कोई अपनी सास के ऊपर इल्ज़ाम लगाती है। इस तरीके से घर को ऑटोमेटिक तोड़ने का काम ये प्रेत लोग करते हैं, जबकि कोई तंत्र विद्या एक दूसरे के ऊपर नहीं करते हैं और करते हैं तो लागू भी नहीं होता है। हर किसी के ऊपर तंत्र विद्या नहीं लगती है, उसी के ऊपर तंत्र विद्या लगती है जिसका देवगण हो, उसी के ऊपर लगती है जिसका मनुष्यगण है, उसी मनुष्य के ऊपर तंत्र विद्या स्वतः लग जाती है। जिसके जन्म कुंडली में शनि के साथ राहु बैठा हो या शनि चंद्र की युक्ति हो तो भी लगने की संभावना होती है, या चंद्र के साथ राहु हो तो भी लगने की संभावना बनती है। तो पत्रिका चेक करा लें और यदि ऐसा है तो रक्षा कवच हमेशा पहन करके रखें। आपके आसपास कोई ऐसा सिद्ध महापुरुष हो, कोई त्यागी तपस्वी हो, उससे आप रक्षा सूत्र यानी धागा या कोई कल, तो क्या आपके कोई लाकेट आप गले में हमेशा धारण करके रखें। इससे ये प्रेतिक शक्तियाँ डरती हैं। यदि किसी के गले में लाल धागा भी है, यदि किसी के गले में मंगलसूत्र भी है, तो ये शक्तियाँ उस स्त्री के ऊपर नहीं चिपकती है, डरती है, क्योंकि मंगलसूत्र में रक्षा कवच होता है। या फिर बहुत सी जगह मैंने देखा है, गले में गाय के पूंछ के बाल की रस्सी पहन लेते हैं, गले के अंदर रक्षा कवच का तावीज कमर में बाँध करके रखते हैं। या फिर बहुत से मनुष्यों को मैंने देखा है साउथ की तरफ की गले में, गले में सॉरी, कमर में एक चांदी की चेन पहनते हैं। ये सब रक्षा कवच करने का काम करती है। तो मनुष्य को अपनी शरीर की रक्षा के लिए, क्योंकि घर में सुख शांति चाहिए, क्लेश नहीं चाहिए, तो यदि ऐसा कोई दोष है जन्म पत्रिका में, राहु का, शनि का या चंद्र का, तो आपको रक्षा कवच धारण करके रखना ही रखना है। और कोशिश करें शमशान में से नहीं निकलें, शमशान के पास से नहीं निकलें। यदि कोई डेड बॉडी जा रही हो तो उसके पीछे पीछे नहीं चलें। यदि कोई शव निकल रहा है तो बहुत दूर हो जाना चाहिए, आपको देखना नहीं है। और यदि एक निगाह भी पड़ गई तो तुरंत वापस पलट लीजिए, पीछे आ जाइए, क्योंकि वह प्रेत आत्मा जो उस शव यात्रा के साथ में चलती है वह चिपकने का डर रहता है। यदि किसी की मृत्यु अकाल मृत्यु हुई है तो वह आत्मा किसी जवान स्त्री या पुरुष को पकड़ती है। यदि किसी की अकाल मौत, जवान स्त्री की मौत हुई है, तो जवान स्त्री किसी जवान लड़के को पकड़ लेती है जिसका कमजोर दिल होता है। और यदि जवान पुरुष मरा तो वह किसी जवान स्त्री को पकड़ता है और उसी स्त्री को पकड़ता है जो बाल खुले करके बाज़ार में घूमती है, बेबी कट या बॉय कट करा लेती है। स्त्रियों की शक्ति उसकी चोटी में होती है। तो इसलिए कहते हैं कि स्त्रियों को हमेशा अपने बालों को बाँध करके रखना चाहिए या स्त्रियों को हमेशा अपने सिर के ऊपर चुनरी रखना चाहिए या फिर स्त्रियों को हमेशा पल्ला अपने ऊपर रखना चाहिए। खुले सिर स्त्रियों को घर के बाहर नहीं निकलना चाहिए। परंतु आजकल विशेष तौर से हिंदू सनातनी अपने आधुनिकता के चलते, फ़ैशन के चलते अपने आप को सुंदर दिखाने के चक्कर में अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो परिवार मेरे पास में आया है, उस परिवार का नर्क जैसा जीवन वो व्यतीत कर रहे हैं। दोनों पति पत्नी एक कमरे में रहते पर अलग अलग सोते हैं। खाना सही तरीके से खा नहीं पा रहे हैं। धन दिया ईश्वर ने, पैसे की कोई कमी नहीं है, मकान संपत्ति की कोई कमी नहीं है, परंतु घर के अंदर जीवन नर्क महसूस होता है उनको कि मैं तो भाग जाऊँ, आत्महत्या कर लूँ, परिवार को छोड़ दूँ, ऐसी स्थिति उत्पन्न हो रही है। तो मेरा आप सबसे विनम्र निवेदन है कि यदि आप महिला हैं तो हमेशा अपने सिर को घर के एक कदम भी बाहर निकाला तो सिर को ढक करके रखें, बालों को बाँध करके रखें, अपने बालों को बिल्कुल न कटाएँ, क्योंकि इससे ऊपरी बाधा लगने की संभावना ज़्यादा होती है। जरा से आपके अच्छे दिखने के चक्कर में, सुंदर दिखने के चक्कर में आप अपनी जीवन को तबाह कर लेते हो और अल्टीमेटली परिवार से अलग हो जाते हो। जो इस जीवन का मुख्य आनंद है, वो आनंद प्राप्त ही नहीं कर पाते हो। यानी कि आपको जो सुख चाहिए, संपत्ति चाहिए, जो शांति चाहिए, जो स्वर्ग जैसा परिवार होता है, वो आनंद चाहिए, तो आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा। और पुरुष के लिए भी यह नियम है कि वह भी शमशान नहीं जाए और शमशान के आसपास कहीं भोजन या भंडारा बन रहा हो या बना हो तो वहाँ पे बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, भंडारे में नहीं खाना चाहिए, शमशान में बैठ कर के सिगरेट नहीं पीनी चाहिए, शमशान में बैठ कर के पानी भी नहीं पीना चाहिए और शमशान में जाने पर हँसी ठिठोली नहीं करनी चाहिए। कोशिश करें उस समय पे हनुमान चालीसा या बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए।
अब ये सीख देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल की तरफ से आपके परिवार को सुखी रखने के लिए दी जा रही है। मानना <clears throat> या नहीं मानना आपके ऊपर निर्भर करता है। यदि आप मानते हैं तो आप सुखी रहोगे, आनंद में रहोगे, घर स्वर्ग जैसा महसूस होगा। और यदि नहीं मानते हो तो ऐसे बहुत से परिवार हैं जहां पर देखता हूं घर के अंदर नर्क के अलावा कुछ नहीं है और नर्क से बदतर कोई जिंदगी नहीं होती है। इसीलिए आपसे विनम्र निवेदन है कि इन बातों का अवश्य ध्यान रखें। मतलब किसी ने कोई तंत्र नहीं किया, मैं पुनः कह रहा हूं कि कोई तंत्र, किसी ने तंत्र नहीं किया। दोनों पति पत्नी की गलती की वजह से स्वतः तंत्र हो गया, स्वतः शमशान की शक्तियां घर तक चली आई, क्योंकि शमशान के पास बैठ करके, शमशान के अंदर बैठ करके भोजन किया, शमशान की बाउंड्री में जाकर के घूम फिर करके आए और बिना स्नान किए घर के अंदर प्रवेश किया, फिर स्त्री के साथ भी सो लिए। मतलब शमशान की शक्तियों को आपने अपनी स्त्री का भोग करने के लिए आह्वान किया। अब ये कहूंगा मैं, तो उस स्त्री के ऊपर भी पति की वजह से पत्नी के ऊपर कुछ प्रेतिक शक्तियां चढ़ गई और स्त्री भी सवेरे सवेरे मॉर्निंग वॉक के लिए जाती है तो तिराहे पर एक्सीडेंट में मरने वाली, चौराहे पर एक्सीडेंट में मरने वाली, या फिर अन्य तरीके से अकाल मृत्यु को प्राप्त होने वाली, पेड़ से गिर करके मरने वाली, एक्सीडेंट में मौत होने वाली, जहर खा करके मरने वाली, या फिर कह सकते हैं पानी में डूब करके मरने वाली, या फिर ये कह सकते हैं कि आग लगा करके मरने वाली, ऐसी अकाल मृत्यु को प्राप्त होने वाली आत्मा तिराहे पर, चौराहे पर, पुलिया के ऊपर एकांत स्थान में निवास करती है। और जब आप वहां पे जाते हैं, बिना सुरक्षा के जाते हैं, बाल खुले करके जाते हैं, सेंट लगा करके जाते हैं, खुशबू लगा करके जाते हो, तो निश्चित तौर से वो शक्तियां, यदि आपकी आत्मा कमजोर रही तो आपके ऊपर चिपक जाती है। और आत्मा कमजोर का मतलब मैंने आपको बता ही दिया है कि बाल नहीं कटाना है, बाल कटा लोगे तो आत्मा कमजोर हो जाती है, बाल खुले करके रखोगे तो आत्मा कमजोर हो जाती है। यदि चंद्र के साथ राहु है जन्म पत्रिका में, लगन चार्ट में, तो आत्मा कमजोर होती है।
शनि के साथ में राहु बैठा है तो आत्मा कमज़ोर होती है। मानो या न मानो, यह पूर्णतः सत्य है। यदि आप के घर में इस प्रकार का क्लेश है, अशांति है, दुख है, पति पत्नी में झगड़ा होता हो, पत्नी अचानक भयंकर क्रोधित हो जाती हो, जैसे बिल्कुल चंडी माँ का प्रकट रूप कर लिया हो उनने, और उल्टी सीधी बातें बोलने लग जाए, चीख चीख करके चिल्लाने लग जाए, चीख चीख करके पति से बात करने लग जाए, और आस पड़ोस वाले तक तो आवाज़ जाए तो समझ जाओ उस स्त्री के ऊपर ऊपरी बाधा यानी प्रेत बाधा, चुड़ैल बाधा ऑटोमेटिक लग गई है। अपन कहते हैं कि मानसिक स्थिति खराब हो गई। मानसिक स्थिति खराब नहीं हुई, यह उसके अंदर की जो आत्मा होती है, उसको तकलीफ़ होती है तो वह इस प्रकार की गतिविधि करती है। तो जैसे ही आपको पता लगे कि चाहे पुरुष हो, चाहे स्त्री हो, यदि उसके ऊपर इस प्रकार का एक्शन आप देखो कि वो चिल्ला चिल्ला करके बात करे, चीख चीख करके बात करे, बोलते समय थोड़ी सी आवाज़ भी बदल जाती हो, या उसके हाथ पैरों में स्पेशल किस्म की जान आ जाती हो, बोलते समय उसे अदम में साहस आ जाता हो, तो समझ जाओ उस वक्त वो आत्मा ने उसको कब्जा करके वो आत्मा बुलवा रही है कि घर परिवार टूट जाए, क्योंकि आत्माओं का काम होता है सुखी नहीं रखना। आत्माओं का काम होता है अशांति, क्योंकि उन्हें अशांति में मज़ा आता है, क्योंकि वो खुद तड़प तड़प करके मरी हुई होती है। तो मेरा आपसे विनम्र निवेदन है कि इस और विशेष तौर से ध्यान से सुने कि कहीं एक की गलती की वजह से दूसरा परेशान तो नहीं है, या दूसरे की गलती की वजह से पहला व्यक्ति परेशान तो नहीं है। यह सच्ची घटना है जो मैंने आपके सामने रखी। मानो या न मानो, यह पूर्णतः सत्य है। माँ भगवती जगत जननी आप सभी को सद्बुद्धि प्रदान करें और परमपिता परमात्मा शिव जी से हम प्रार्थना करेंगे कि वह आप सबको सही मार्ग पर चलने के लिए साहस प्रदान करें। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। एक किताब हमने लिखी है, प्रेत क्यों लगते हैं। आप चाहें तो वो किताब खरीद सकते हैं। आज जो व्यक्ति उस किताब को खरीदेगा उसकी कीमत जो मतलब ऑर्डर देगा, ये कोड नंबर देख करके उनके लिए यह किताब की कीमत सात सौ रुपये रखी गई है। कोड नंबर है twenty one point zero eight point sixty three. ये कोड नंबर डालने पर और किताब का नाम लिखने पर कि प्रेत क्यों लगते हैं, आपको ये किताब केवल सात सौ रुपये में दी जाएगी। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।